दोस्तों data entry जैसी जॉब में जो जॉब fraud होता है या फिर ऑनलाइन जॉब के नाम पर या work from home के नाम पर जो fraud किए जाते हैं आपके साथ, आपको भेजते हैं वो एक legal notice, साथ में ही बहुत सारी कॉल्स आपके पास आती हैं, लगातार आपको परेशान करना शुरू कर देते हैं और बोलते हैं कि आपने कंपनी का लॉस किया है या फिर एक्यूरेसी आपकी नहीं थी या फिर आपको जो हमने कॉन्ट्रैक्ट करवाया उस कॉन्ट्रैक्ट के तहत आपने कॉन्ट्रैक्ट को ब्रीच किया है। फोर ट्वेंटी I P C के तहत भी एक सेक्शन का हवाला देते हैं ये लोग और आपसे वो पैसा मांगते हैं। पैसे का अमाउंट कुछ भी हो सकता है, छोटे छोटा अमाउंट होता है, बड़े से बड़ा अमाउंट भी हो सकता है। यहां तक कि हमें तो कई बार हमारे पास ऐसे मैसेज भी आए कि लोगों से पचास हजार रुपए तक भी मांगा गया, जबकि उनकी जॉब टोटल ही पंद्रह बीस हजार रुपए की थी। तो क्या आपके पास भी ऐसे कॉल्स आए हैं तो कमेंट बॉक्स में बताना, पर मैं आपको बताऊंगा कि क्या आपको इन्हें पैसा देना चाहिए और अगर पैसा आप नहीं देंगे तो क्या ये कोई लीगल एक्शन आपके अगेंस्ट ले सकते हैं। उन सब के बारे में आज डिस्कस करेंगे अपनी इस वीडियो के माध्यम से। आप भी अगर किसी भी जॉब fraud में फंस गए हैं, किसी भी तरह के scam में आप फंसे हैं, फ्रॉडस्टर्स आपको कॉल कर रहे हैं, मेल कर रहे हैं, तो दोस्तों ये वीडियो आपके काम का हो सकता है। ज्यादा कुछ जानने के लिए कि क्या आपको इन्हें कोई पैसा देना चाहिए, दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। दोस्तों होता क्या है कि ऑनलाइन जॉब के नाम पर जो fraud आपके साथ होते हैं, जो scam आपके साथ होते हैं, और कंपनी, बहुत सारी कंपनीज दोस्तों चल रही है हिंदुस्तान में और काफी दूर दराज के एरियो से आपके पास कॉल आते हैं। गुजरात से बहुत कॉल्स आते हैं, गुजरात से बहुत सारी कंपनियां कॉल करती हैं, legal notice आपको भेजती हैं। बहुत सारी हैदराबाद की कंपनीज हैं, बिहार की भी हो सकती हैं, दिल्ली की हो सकती हैं, मुंबई की हो सकती हैं। पर आप कभी भी देखना, आपके साथ कोई भी अगर scam हुआ है तो वो कंपनी काफी दूर की होगी, जो कि आपके साथ डिस्टेंस कम से कम कम से कम भी पांच सात सौ किलोमीटर का होगा। क्योंकि पास की कंपनी कोई अगर आपको कॉल करेगी तो इजीली आप कंपनी को पहुंच जाओगे और कंपनी जाकर सब चीजें आप देख लोगे। तो ऐसे में आप उन्हें पैसा दोगे क्यों, या फिर कोई भी किसी भी तरह का जो कॉन्ट्रैक्ट आपने साइन किया, हालांकि आपने कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं किया तो साइन होगा क्यों? आपने डिटेल शेयर की है उन्हें, आपने अपना आधार कार्ड दिया है, पैन कार्ड दिया है, आपने साइन आपने शेयर किए हैं, तो ऐसे में वो लोग आपका एक कॉन्ट्रैक्ट खुद ही तैयार कर लेते हैं, खुद ही वो साइन को वहां पर पेस्ट कर देते हैं और बाद में आपको legal notice भेजते हैं। दोस्तों मैं आपको बताऊं, आप legal notice के हालात इनके अगर देखोगे ना तो सिर्फ और सिर्फ वो कॉपी पेस्ट वाला, कट कॉपी पेस्ट वाला सिस्टम होता है, हालांकि उसमें कुछ है नहीं। आप सेक्शंस को देख के मत डरो। और साथ में क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट या फिर ब्रीच ऑफ ट्रस्ट का मामला बना दिया इन लोगों ने, पैसे की डिमांड कर रहे हैं, अगर मैंने पैसा नहीं दिया पुलिस मेरे घर पे आएगी, पुलिस मेरे घर पे आएगी, मुझे जेल जाना पड़ेगा, मैं जेल चला गया, मेरे खानदान में आज तक कोई पुलिस स्टेशन नहीं गया, मेरे साथ में क्या होगा। आप तो सोचते हो कि पूरी जिंदगी ही आपकी उजड़ गई, ऐसा कुछ नहीं है। आप डरते हो खामखा, बिना बात में आप टेंशन लेते हो। बहुत सारी वीडियोस मैंने बनाई है आपको बचाने के लिए, और मैं आपको बता दूं दोस्तों कुछ भी नहीं होगा। जितनी हमें कानून की नॉलेज है उसके अनुसार आपने अगर किसी कंपनी का कोई लॉस अगर कर भी दिया है तो आपके पास एक नोटिस आएगा पैसे की रिकवरी के लिए, रिकवरी सूट में जाएंगे। और मैं आपको बता दूं और इससे ज्यादा ये कुछ नहीं कर सकते। और अगर कोई जेन्युइन कंपनी अगर होगी और आपको legal notice भेजेगी तो वो आपको बार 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 कॉल नहीं करेगी कि आप इतना पैसा दो, इतना पैसा दो, इतना पैसा दो। ये लोग सिर्फ और सिर्फ पैसे की लूट मचाकर बैठे हैं और आपके पास दूर दराज कंपनी से आपके साथ में कोई भी कॉन्ट्रैक्ट एक शेयर बनाकर कर देते हैं और आपके साथ कोई भी एक कॉन्ट्रैक्ट बनाकर जिसपे कि हालांकि आपने साइन तक नहीं किया, डिजिटल साइन को लेकर या फिर आपसे ओ टी पी लेकर सिर्फ और सिर्फ इन्होंने उस कॉन्ट्रैक्ट को बनाया है। उस कॉन्ट्रैक्ट से डरने की जरूरत नहीं है। किसी भी तरह के legal notice जो ये आपको भेज रहे हैं उससे आप ना डरें, वो सिर्फ कॉपी पेस्ट करके बनाया है। इवन इनके पास तो कोई लीगल टीम होती भी नहीं, या हो सकता है कोई लीगल टीम हो भी तो एक दो वकील साहब को इन्होंने हायर कर रखा हो ऐसे छोटे मोटे मामलों के लिए, पर आपको डरने की जरूरत नहीं है। एक चवन्नी तो छोड़ो, एक पैसा तक इनको आप मत देना, बिल्कुल भी पैसा मत देना। डरिए मत, घबराइए मत। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो अभी वीडियो को लाइक करें ताकि हमें और मोटिवेशन मिल सके, हमें प्रोत्साहन मिलता है और अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लेकर आने के लिए। और आप अगर पहली बार आए हमारे चैनल पर, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की वीडियोस आप तक पहुंच सके सबसे पहले। Legal notice आया है, हाथ से लिखकर legal notice का रिप्लाई कर दो अगर आपको करना है तो, उसकी भी आपको जरूरत नहीं है। सिर्फ साइबर सेल को कंप्लेंट कर दो ऐसे लोगों की, इनको सबक सीखने को मिल जाएगा। इनको सबक सिखाइए, इनको बताइए आप कि क्या प्रॉब्लम आपके साथ हो रही है, किस तरह के मेंटल ट्रॉमा से आप गुजर रहे हैं, किस तरह की समस्याएं आप फेस कर रहे हैं। क्योंकि नए स्टूडेंट्स, मैंने देखा है बारहवीं पास करके अभी आप आए हो और आपके साथ में ऐसी घटना हो गई कि आपने कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, आपको भेजते हैं legal notice भेजते हैं, पैसे की डिमांड करते हैं और बोलते हैं पुलिस आपके घर पे कुछ ही देर में पहुंचने वाली है। हालांकि ऐसी कोई पुलिस आपके घर पे कभी आएगी नहीं इन मामलों में। पुलिस का क्या रोल इसके अंदर? पुलिस का इसके अंदर कोई काम नहीं है दोस्तों। आप डरिए मत, घबराइए मत। और कोई अगर आपको ऐसा अगर कॉल करे पुलिस वाला बनकर, तो सीधा आप पुलिस हेल्पलाइन पे कॉल करें, उस नंबर को दे दें और बोलें कि ये ये बोल रहा है ये आदमी और पुलिस बनकर मुझसे बात कर रहा है, डरा रहा है, धमका रहा है। एक रुपया भी देने की जरूरत दोस्तों नहीं है। कोई समस्या आपके साथ है, कोई कंपनी आपको लगातार कॉल कर रही है, आप अपने एक्सपीरियंस को हमारे साथ शेयर करें, कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें, अपने सवालों को पूछें, कौन सी कंपनी आपके साथ fraud कर रही है, कौन सी कंपनी आपके साथ चीट कर रही है, ऐसे नोटिस भेज रही है, पैसे की डिमांड कर रही है। ऐसे अपने एक्सपीरियंस को आप शेयर करेंगे, हो सकता है और भी लोगों को इसके रिगार्डिंग अवेयरनेस मिल सके। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आज का हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार तक शेयर करें ताकि वो भी अपने आप को जानकार बना सके। और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की जो अवेयरनेस की वीडियोस आपके लेकर आते हैं वो आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।